आज के इस वीडियो में आपको आईओसीएल की तरफ से एक न्यू वैकेंसी अनाउंस की गई है 2022 में। इसके रिगार्डिंग आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जिसमें कि डिप्लोमा, डिग्री और आईटीआई वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Civil, mechanical, electrical, electronics, instrumentation और भी सारे इसमें ब्रांच हैं जिनके लिए आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी है 570 है और इसमें एग्जाम्स के आधार पर आप लोग का सिलेक्शन होने वाला है। जो भी एग्जाम क्वालिफाई करेंगे उसका सिलेक्शन होगा। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो के अंत तक जरूर देखिए। लाइक नहीं किया तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिनसे कि जो भी सारी वैकेंसीज आती है टेक्निकल फील्ड की इस चैनल पर आपको मिलती रहती है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, जरूर से ज्वाइन होकर करिए, वहाँ पर आपको सभी लिंक पीडीएफ मिल जाती है। देख सकते हैं ये आईओसीएल का ऑफिशियल वेबसाइट है। इसके करियर सेक्शन में आइएगा तो यहाँ पर आपको इस वैकेंसी के बारे में देखने के लिए मिल जाएगा अभी notice, advertisement for apprenticeship engagement in western region MD for 2022। तो अभी इसमें अप्रेंटिस आईओसीएल का अप्रेंटिस करने में बहुत ही ज़्यादा फायदा होता है। अगर आप लोग करते हैं तो आप लोग को इसमें परमानेंट वैकेंसी निकलती ही रहती है, जब भी निकलेगी आप लोग को रेफरेंस मिलेगा। तो आप लोग ज़रूर से इसमें अप्लाई कीजिए, अगर होता है तो एग्जाम दीजिए, एग्जाम अगर क्वालिफाई करते हैं तो आप लोग को इसमें अपॉर्चुनिटीज़ रहेगा जॉब पाने के लिए आईओसीएल में। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इसमें वीडियो में बताने वाला हूँ। इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट ओपन करके देख सकते हैं, ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से ये वैकेंसी अनाउंस की गई है डिप्लोमा और आईटीआई और आपका डिग्री वालों के लिए, जिनमें कि इसमें देख सकते हैं अलग अलग ब्रांच के लिए। इसमें ये जो वैकेंसी है, लोकेशन पहले मैं बता दूं आपको, states and union territory of western India, जिसमें कि आपका गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गोवा एंड दादर एवं एवं नगर हवेली, ये सारे लोकेशन पे आईओसीएल का ये ट्रेनिंग आपको दिया जाएगा। लेकिन आप लोग अगर कहीं से भी बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप लोग दूसरे जगह से भी, दूसरे स्टेट से भी बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन लोकेशन जो है ये रहने वाला है। और जो भी ये सारे स्टेट से बिलोंग करेंगे उन लोगों को इसमें रिजर्वेशन मिलेगा। उन लोगों से, उन स्टेट से अगर आपका कास्ट सर्टिफिकेट इशू है तो आप लोग को इसमें रिजर्वेशन मिलेगा, अदरवाइज़ आप लोग अनरिजर्व कैटेगरी में माने जाओगे। अब बात करते हैं कि इसमें वैकेंसी की, तो इसमें जो महाराष्ट्र अलग अलग स्टेट की अलग अलग वैकेंसी कैटेगरी वाइज करके दिया गया है। तो महाराष्ट्र स्टेट से जो टोटल वैकेंसी है वो यहाँ पर देख सकते हैं, डिप्लोमा और आईटीआई वालों को मिला करके 212 है और न इसमें नॉनटेक वालों डिग्री के लिए 100 वैकेंसी है। उसके बाद दूसरे स्टेट में देख सकते हैं गुजरात में यहाँ पर 61 वैकेंसी है। उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं स्टेट मध्य प्रदेश में, उसके बाद छत्तीसगढ़, उसके बाद आपका गोवा और दादर एवं नगर हवेली। तो ये सभी स्टेट मिला करके जो वैकेंसी है वो आपको 570 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी, जिनमें कि आप लोग बस अप्लाई कर दीजिएगा जिस भी स्टेट में या जिस भी अपने अपने नियरेस्ट स्टेट या आपका जो भी स्टेट है उसमें अगर आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो इसमें अप्लाई कर दीजिएगा अपने पार्टिकुलर स्टेट में भी आप जिस भी लोकेशन पर करना चाहते हैं उसमें आप लोग अप्लाई कर दीजिएगा। इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें पहला नंबर पे आपका three year diploma mechanical engineering में हो गया। यहाँ पर दूसरे नंबर पे आपका three year diploma electrical engineering, three year diploma in instrumentation engineering, three year diploma in civil engineering. उसके बाद ट्रेड अप्रेंटिस का आता है, इसमें three year diploma in electrical and electronics triple E engineering से अगर आप लोग डिप्लोमा किए हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा इन इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग। उसके बाद आईटीआई वालों के लिए आ जाता है, जो कि देख सकते हैं ITI fitter, ITI electrician, ITI electronics mechanics. उसके बाद ट्रेड जो है इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक्स, उसके बाद मैकेनिस्ट। उसके बाद नॉन टेक वालों के लिए आ जाता है, अगर आप लोग ट्वेल्थ किए हैं या डिग्री किए हैं तो भी आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन इसमें रखा गया है। तो जो भी ये सारे थे इसमें बीटेक वालों के लिए नहीं है, डिप्लोमा और आपका नॉन टेक में टेंथ ट्वेल्थ और आईटीआई वालों के लिए इसमें है, जो कि पार्टिकुलर ब्रांच इसमें मैंने अभी बताया। ये सारे ब्रांच से अगर आप लोग किए हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर ऐसे कोई कैंडिडेट हैं जिसका कंप्लीट जो आपका पासिंग ईयर है, जब भी आप पास किए उसका अगर तीन साल हो गया है तो आप लोग इसमें एलिजिबल नहीं है। यानी कि अभी जो वैकेंसी निकला है इससे आपका तीन साल के अंदर में रहना चाहिए आपका पास आउट जो टाइम था और अभी का जो टाइम है इसके बीच का थ्री ईयर से ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। इसके लिए जो एज लिमिट है मिनिमम एटीन ईयर्स आपका एज रखा गया है और मैक्सिमम ट्वेंटी फोर ईयर्स, और इसका जो डेट है इकतीस एक दो हज़ार बाईस के अनुसार से आपका इसमें एज कैलकुलेशन किया जाएगा। उसके बाद जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया कि इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है आपका एग्जाम्स के आधार पर होगा। तो आईओसीएल का जो भी अप्रेंटिस आता है इसमें आप लोग का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है, जो कि हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में होता है। नब्बे मिनट टाइम दिया जाता है और एक सौ क्वेश्चन रहता है, जिनमें कि इसमें अगर आप लोग ट्रेड अप्रेंटिस अकाउंटेंट वाले में, नॉन टेक वालों में है तो आप लोग आप लोग के लिए जो क्वेश्चंस का टाइप है ये इस तरह से रहेगा। और अगर आप लोग डिप्लोमा या आईटीआई वाले हैं तो आप लोग का जो क्वेश्चंस का टाइप है ये इस तरह से रहेगा, जिसमें कि आपका जो भी ब्रांच है उनसे रिलेटेड चालीस मार्क का क्वेश्चन आएगा और जनरल एप्टीट्यूड उनमें आपको बीस मार्क का और रीजनिंग एबिलिटीज़ में बीस मार्क का और English and English language skill में बीस मार्क का आपका क्वेश्चंस रहेगा। तो इस सारे मिला करके आपको एक सौ क्वेश्चंस रहेंगे, नब्बे मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा और इसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहता है। अगर आप लोग इसमें थोड़ा सा भी अच्छे से पढ़ लेते हैं इसका सिलेबस को तो आप लोग इसमें क्वालिफाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसमें कैसे अप्लाई करना है। तो अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले नेट्स पोर्टल पर जो भी डिप्लोमा वाले कैंडिडेट हैं उनको नेट्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना बेहद ही ज़रूरी है, क्योंकि इसमें इनरोलमेंट नंबर आपको मांगेगा अप्लाई करते टाइम। उसके बाद आपको अगर आईटीआई वाले कैंडिडेट हैं तो आपको apprenticeship India dot O R G पर ज़रूर से रजिस्टर्ड होने चाहिए। तो आप लोग जो भी डिप्लोमा आईटीआई वाले कैंडिडेट हैं आपको इनरोलमेंट नंबर ज़रूरी रहता है, तो आप लोग पहले नेट्स पोर्टल या अप्रेंटिस इंडिया पर रजिस्ट्रेशन करके अपना इनरोलमेंट नंबर निकाल लीजिए और उसको नोट करके रख लीजिए। और उसके बाद आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अप्लाई ऑनलाइन वाले लिंक पर क्लिक करना है। जैसे उस पर क्लिक कीजिएगा तो अभी इसका जो लिंक है एक्टिवेट नहीं किया गया है। जब एक्टिवेट करेगा तो वीडियो के मैं जब तक बनाऊंगा तब तक हो सकता है एक्टिवेट कर दे, क्योंकि ये इसका जो स्टार्टिंग डेट है ये पंद्रह से ही स्टार्ट हुआ है। तो आज डे पंद्रह तारीख है, आज के डेट से आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। देख सकते हैं date of opening of online application पंद्रह जनवरी 2022 और लास्ट डेट जो है इसका पंद्रह फरवरी 2022 है। तो इस डेट के बीच में आप लोग इसको अप्लाई कर पाओगे। अप्लाई करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा अप्लाई ऑनलाइन का, उस पर क्लिक कीजिएगा तो वहाँ पर अप्लाई का आ जाएगा। और टेंटेटिव डेट जो है ऑनलाइन एग्जाम्स कब लिया जाएगा, ऑनलाइन रिटन टेस्ट, वो आपको इसी वेबसाइट के माध्यम से इन्फॉर्म किया जाएगा, जो कि मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अप्लाई ऑनलाइन के नाम से दे दूँगा। जो भी सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पर कुछ अपलोड करने होंगे, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद आपका जो भी सर्टिफिकेट है और कास्ट सर्टिफिकेट अगर आप लोग किसी पार्टिकुलर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो, और सिग्नेचर और आपका कलर रिसेंट पासपोर्ट फोटोस है, फोटोग्राफ, तो ये सभी चीज़ आप लोग को अपलोड करने होंगे। और आपका जो ऑनलाइन रिटन टेस्ट का जो सिटी है वो आप लोग को बाद में IOCL के वेबसाइट पर इन्फॉर्म किया जाएगा, इंटीमेट यानी कि सूचना दिया जाएगा। तो मैं आप लोग को बाद में भी अपडेट कर दूंगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, वहाँ पर आप लोग जा कर के विजिट करके देख सकते हैं। इसमें पैन कार्ड, आधार कार्ड और बैंक अकाउंट या चेकबुक रिक्वायरमेंट है, जो कि आप लोग नेट्स पोर्टल पर या रजिस्ट्रेशन करते टाइम आप लोग को देना ज़रूरी होता है, तो वहाँ पर दे दीजिएगा, तो उससे भी आपका काम हो जाएगा। तो इसमें यही सब चीज़ था, मेन डिटेल्स जो था मैंने बता दिया। अगर आप लोग इसमें इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं, तो ज़रूर से अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी एप्लीकेशन फ़ी रिक्वायर्ड नहीं है, अगर फ्री ऑफ कॉस्ट इसमें आप लोग कोई भी एप्लीकेशन फ़ी रिक्वायर्ड नहीं है। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं इसमें अप्लाई करना चाहते हैं ज़रूर से कीजिए। अगर सिलेक्शन होता है तो आप लोग को इनके तरफ से सर्टिफिकेट दिया जाएगा। जब भी कोई परमानेंट वैकेंसी आती है इसमें, तो इसमें आप लोग को प्रेफरेंस दिया जाएगा, आप लोग को पहले कंसीडर किया जाएगा। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो डिप्लोमा के हैं लेटरल एंट्री से, वो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। देख सकते हैं diploma course shall also be considered. जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो ट्वेल्थ के बाद या आईटीआई के बाद लेटरल एंट्री से डिप्लोमा किए हैं, दो ईयर का भी डिप्लोमा किए हैं तो लेटरल एंट्री से, तो आप लोग इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे कैंडिडेट जो अभी तक फाइनल ईयर में है या जिसका रिजल्ट नहीं आया है, उन वो लोग इसमें एलिजिबल नहीं होंगे, वो लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर से एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिनसे कि ऐसे ही टेक्निकल फील्ड की सभी वैकेंसी आपको मिलती रहेगी।